हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कबीर नायक और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। इस चैनल पे हम बात करते हैं copywriting की, इंटरनेट मार्केटिंग की, सेल्स फनल्स के बारे में और आपके जो पर्सनल लाइफ इश्यूज है उसको भी हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। Now my name is Kabir Nayak and I am expert और you should I must say that I am a practitioner, still I am a practitioner in doing sales funnels, copywriting, internet marketing as far as my experience is concerned. So in this video मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कौन कौन सी बुक्स अच्छी हैं copywriting के लिए। Now there is no any best और worst book regarding copywriting, और ऐसा भी नहीं कि कोई आप बुक पढ़ोगे आपको copywriting आ जाएगी। ये ख्याल बिल्कुल अपने माइंड से निकाल दीजिए कि आप कोई बुक पढ़ेंगे और आपको copywriting आ जाएगी। हो सकता है आपको मेरी बात बहुत अजीब लगे, हो सकता है आपको लगे कि यार ये क्या बात है, लेकिन सच तो ऐसा ही है। copywriting की कोई भी किताब आपको तब तक अच्छी नहीं लगेगी, तब तक समझ में नहीं आएगी तब जब तक आपने कुछ लिखा ना हो। अगर आपने एटलीस्ट 100 ईमेल्स नहीं लिखे हैं, आपने 2-4 सेल्स कॉपीज नहीं लिखी हैं, तो आपको copywriting की कोई भी किताब समझ में नहीं आएगी। इसीलिए before reading any copywriting book you must read some kind of marketing books. Understand my point? For example, there is this book, Expert Secrets. ये बुक बड़ी खूबसूरत है और ऑनलाइन बिजनेस के लिए specially related to trainers, coaches, ये बुक बड़ी ही लाइक एक जैम है और इस बुक को आपको जरूर पढ़ना चाहिए if you really want to understand the concept of sales funnels. Although इस चैनल पे मैं सेल्स फनल्स के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बनाने वाला हूं। इस बुक का नाम है Expert Secrets by Russell Brunson. ठीक है, इसके अलावा जैसे एक बुक है Sell Like Crazy by Sabri Suby, मुझे माफ करना अगर इस बंदे का नाम मैं गलत ले रहा हूं, तो ये भी एक बहुत अच्छे मार्केटिंग की पुस्तक है। एंड और एक ये पुस्तक है। So if you are really interested in copywriting, आप इस किताब को जरूर पढ़ें। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बहुत बेस्ट बुक है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि इंटरनेट copywriting को समझने के लिए first you will have to understand marketing, because marketing is ultimately copywriting. अब यहाँ पे आप देखिए, इस बुक के अंदर देखिए, मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पे अगर आप इस बुक के अंदर देखेंगे आप, तो यहाँ पे जो कंटेंट है इस बुक का, like how to get inside the heads, the 7 foundational principles of consumer psychology. और अगर आप ये देखेंगे ad agency secrets, 41 proven techniques for selling anyone to anyone. जब आप इन कंसेप्ट्स को समझेंगे ना, तो आपकी जो copywriting की जो जान होगी वो बड़ी, बड़ी मजबूत होगी। क्यों? आप मार्केटिंग को बहुत अच्छे लेवल पे समझते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे ये है the psychology of size, multi page your way to success, the 7 online response to boosters. तो लोगों की दिक्कत क्या होती है कि लोग copywriting सीखना चाहते हैं लेकिन वो मार्केटिंग सीखना नहीं चाहते, और जबकि असल बात यह है कि मार्केटिंग ही copywriting है, मार्केटिंग ही copywriting है। तो सबसे पहले तो क्या करना, आप इस तरह की एक दो बुक्स है, जैसे एक तो ये कैश एडवर्टाइजिंग और भी एक दो तरह की बुक्स है जो मैं आपको बताना चाहूंगा। Then आप इस बुक को पढ़ना, copywriting secrets by Jim Edwards, ठीक है। अब इस बुक की खासियत देखो, इस बुक की क्या खासियत है। इस बुक की खासियत यह है कि इस बुक के अंदर कोई डिटेल्स में चैप्टर नहीं है, डिटेलिंग में चैप्टर नहीं है, छोटे छोटे शॉर्ट चैप्टर्स हैं। देखो, what is copywriting, number 1 single most important piece of sales copy ever, ये एक हेडलाइन के बारे में बात कर रहा है। देखो, one man journey to with sales copy. अब यहाँ पे चैप्टर शुरू होता है, मतलब सीक्रेट शुरू होता है 1 2 3, बस इतना ही है इसमें। फिर ये देखिए वाई 1 2 3 4 5 6 7, बस। तो इस बुक के अंदर कोई डिटेलिंग में copywriting नहीं है, तो कोई भी ऐसा बंदा इस बुक को ना खरीदे जो बिल्कुल बिगिनर हो copywriting में, उसको नहीं आएगा समझ में, क्योंकि इसके अंदर सीक्रेट्स बताए गए हैं, इसके अंदर कोई copywriting को डिटेलिंग में नहीं बताया गया है। लेकिन जो भी बंदा इंटरनेट मार्केटिंग के स्पेस में बहुत दिनों से काम कर रहा है, कम से कम 6 महीने से 1 साल में, उसके लिए ये जो बुक है बहुत अच्छी साबित हो सकती है। फिर एक और बुक है जो काफी अच्छी है, वो ये है 7 फिगर मार्केटिंग कॉपी। अब ये भी दोस्तों, ये वाली बुक भी ना, ये भी बिगिनर्स के लिए नहीं है, ये मैं अपने एक्सपीरियंस से आप लोगों को बता रहा हूँ, ये भी बिगिनर्स के लिए नहीं है। ये बुक भी जो आप पढ़ोगे तो बिगिनर्स के लिए नहीं है, लेकिन जो बंदा copywriting कर रहा है, जिसको copywriting समझ में आती है, उस बुक के लिए, उस बंदे के लिए ये बुक बहुत अच्छी साबित होगी, है ना। सो मेरा जो जोर है, मेरा जो जोर है इस वीडियो पे, वो ये जोर है कि आप copywriting इसलिए ना, आप copywriting बुक के ऊपर डिपेंड होकर ना सीखें। No book can teach you copywriting, book can teach you some kinds of tricks और marketing concepts, and once you understand the marketing concept, you will understand copywriting in a much much better way, because copywriting is a practical skill, लिखने से आती है। भाई हम कितनी भी साइकिल चला लें किताब को पढ़ पढ़ के, असल साइकिल चलाना तो वही बंदा जानता है जो साइकिल चलाता है, और जो बंदा साइकिल चलाता है डेली उसको पता है कि साइकिल में मुझको क्या प्रॉब्लम आ रही है। बिल्कुल इसी तरीके से जब आप copywriting करते हो, सीखते हो, तो आप copywriting तभी सीख सकते हो जब आपको ये पता है कि what copywriting is not, what content writing is. और बिल्कुल इस तरीके से लिंक्डइन है, लिंक्डइन के ऊपर आप आर्टिकल्स लिखते हो, कंटेंट लिखते हो, या फेसबुक की एड कॉपी लिखते हो, लैंडिंग पेज लिखते हो, तो जब आपको पता चलेगा कि यार ये गलतियां मैं कर रहा था, अब मेरे को ये करना है। पहले मैं हेडलाइन ऐसे लिखता था, अब मैं हेडलाइन ऐसे लिखता हूं। पहले मैं बुलेट पॉइंट को ऐसे लिखता था, अब मैं ऐसे लिखता हूं। सो बेसिकली जब आप copywriting करते हो तो पूरा का पूरा जो कंसेप्ट है लिखने का, कंटेंट राइटिंग से बिल्कुल बदल जाता है, बिल्कुल उल्टा हो जाता है। ठीक है, मुझे लगता है आप लोगों के लिए मेरी वीडियो बहुत ही वैल्यूएबल साबित होगी और आप लोगों को कुछ सीखने के लिए मिला होगा कि before copywriting marketing is important. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.